कि आप कांग्रेस मुक्त भारत से वो पहुंच गया है कि विपक्ष रहित लोकतंत्र, कि इस देश में बस एक पार्टी रहेगी और 40 साल 50 साल 100 साल राज करेगी। कि अंग्रेज के साम्राज्य में सूरज डूबता नहीं है। लगभग अब भाजपा की भाषा, उनकी बोली, उनकी ध्वनि वो अंग्रेज जैसे होते जा रही है। अमित शाह कह रहे हैं 40 साल 50 साल राज करेंगे। तो ये जो आवाज़ निकल रही है भारतीय जनता पार्टी से, ये बिल्कुल लोकतंत्र विरोधी है। तो अगर लोकतंत्र ही खतरे में हो, पहले लोकतंत्र फिर पार्टियां।
लोकसभा का चुनाव 2024 में होने वाला है, लेकिन इसके पहले जिस तरीके से विपक्षी पार्टी लगातार अपने कार्यक्रमों के जरिए यह जता रही है कि आने वाले वक्त में विपक्ष एकजुट हो सकता है, ऐसे में हमारे साथ बातचीत करने के लिए दीपंकर भट्टाचार्य जी हैं। ranchi में वो एक दो दिनों से दौरे पे हैं। सर, नीतीश कुमार खुद लगातार दिल्ली जा रहे हैं, शरद पवार, ममता बनर्जी, इन लोगों का बयान आ रहा है और राहुल गांधी जो है भारत जोड़ो यात्रा कर रहे हैं। क्या ये सारे लोग एक साथ आ पाएंगे और माले किस तरीके से देख रहा है इन सारे चीज़ों को, आपकी क्या भूमिका होगी?
देखिए, हमें तो लगता है कि सारे लोगों को साथ आना होगा, क्योंकि जो परिस्थिति है उसकी मांग है कि देश में अभूतपूर्व परिस्थिति है, लोकतंत्र खतरे में है, संविधान खतरे में है, और जिस तरह से सेंट्रलाइजेशन हो रहा है, और अब भारतीय जनता पार्टी कह रही है कि देश में एक ही पार्टी रह जाएगी, अमित शाह कह रहे हैं 40 साल 50 साल राज करेंगे। तो ये जो आवाज़ निकल रही है भारतीय जनता पार्टी से, ये बिल्कुल लोकतंत्र विरोधी है। तो अगर लोकतंत्र ही खतरे में हो, पहले लोकतंत्र फिर पार्टियां, पार्टी, इसलिए हमें लगता है कि हर पार्टी को अपना इंटरेस्ट सब पार्टी के लोग देखेंगे, लेकिन जो लोकतंत्र है, संविधान है, कानून का शासन है, ये अगर ख़त्म हो जाएगा, खतरे में रहेगा, तब तो किसी भी पार्टी के लिए चलना मुश्किल है। इसीलिए हमें लगता है कि इस समय ज़रूरत है कि हम पूरे लोकतंत्र के हित में सब लोग इस पर सोचें। और मुझे तो लगता है कि जब जब ऐसा वक्त आता है तो तब विपक्षी एकता बनती है। और इस बार भी मेरे ख्याल से 24 के चुनाव से पहले व्यापक एकता का निर्माण होगा। और अलग-अलग पार्टियां हैं तो अलग-अलग ढंग से कोशिश कर रहे हैं। कांग्रेस का अपना कार्यक्रम है और हमें उनके लिए भी हमारी शुभकामना है। भारत जोड़ो यात्रा, ये संदेश अगर पूरे देश में जाए, कांग्रेस पार्टी ज़्यादा सक्रिय हो जाए तो अच्छी बात है, क्योंकि हमें तो उस समय भी लगा था ये कांग्रेस मुक्त भारत, किसी सरकार के खिलाफ नारा देना एक बात है। अगर मनमोहन सिंह की सरकार के खिलाफ कोई मुद्दा था, आक्रोश था, उस सरकार को सत्ता से बेदखल करने की बात करना एक बात है, लेकिन कांग्रेस मुक्त भारत का जो नारा है वो अपने आप में एक लोकतंत्र विरोधी नारा था। और इसीलिए आप देख सकते हैं कि आप कांग्रेस मुक्त भारत से वो पहुंच गया है कि विपक्ष रहित लोकतंत्र, कि इस देश में बस एक पार्टी रहेगी और 40 साल, 50 साल, 100 साल राज करेगी। तो जो, जो, जो अंग्रेज कहा करते थे कि अंग्रेज के साम्राज्य में सूरज डूबता नहीं है, लगभग अब भाजपा की भाषा, उनकी ब-, बोली, उनकी ध्वनि वो कौन-, आ, अंग्रेज जैसे होते जा रही है।
भारत जोड़ो यात्रा के लिए आप शुभकामनाएं दे रहे हैं राहुल गांधी और कांग्रेस पार्टी को। कांग्रेस पार्टी ने एक अपील भी की है कि दूसरी भी पार्टी के लोग जो इस यात्रा को समर्थन दे सकते हैं या फिर जहां कहीं भी उनको लगता है कि वो जुड़ जाएं इस यात्रा के दौरान, उनके लोग समर्थन में खड़े हो जाएं, तो वो भी कर सकते हैं। ये जो यात्रा है वो भारत को जोड़ने को लेकर के है। तो क्या माले इस पे विचार करेगी कि भाई अगर जहां कहीं भी लगे तो समर्थन करना है तो कर सकते हैं खड़े हो?
इस पर बात, बात हो सकती है, हमें नहीं उनके क्या एग्जैक्टली शेड्यूल क्या है नहीं मालूम, लेकिन अगर स्थानीय स्तर पर कहीं इस पर बात होगी तो इस पर सोचा जा सकता है बिल्कुल। लेकिन अभी तो मुझे लगता है कांग्रेस ने अपना एक प्लान बना रखा है, वो अपने हिसाब से कर रहे हैं, तो ठीक है, अच्छी बात है।
विपक्ष के द्वारा जो कोशिश किया जा रहा है कि साझा चुनौती 2024 में पेश किया जाए, लेकिन भाजपा के तरफ से सिर्फ एक बात बोल करके खारिज कर दिया जाता है इस सारे प्रयास को कि भाई पाँच छः चेहरे हैं, हर रोज़ एक नया चेहरा सामने आ जाता है। तो ये जो चेहरे की लड़ाई क्या विपक्ष के भीतर भी है या फिर भाजपा सिर्फ इसको सामने ला करके रख?
नहीं, हमें नहीं लगता है कि देखिए, पहली बात है कि जो चेहरा अभी सामने है नरेंद्र मोदी का, वो चेहरा पूरे देश के लोकतंत्र के लिए इतना एक तरह से डरावना चेहरा बन गया है। उस चेहरे पर किसी का भरोसा नहीं हो रहा है, उन जुमलों पर किसी का भरोसा नहीं हो रहा है। तो इसीलिए, और भाजपा में भी मैं नहीं जानता कि सिर्फ एक चेहरा है कि कई चेहरे पीछे से तैयारी कर रहे हैं। तो हमें लगता है कि लोकतंत्र में अगर कई चेहरों की भी बात आती है, अभी आपने देखा आपके ब्रिटेन में कंजर्वेटिव पार्टी की सरकार थी, बोरिस जॉनसन गए और सीधा-सीधा दो प्रधानमंत्री, कई उम्मीदवार थे, कई उम्मीदवारों के बीच में तय होते होते अभी एक चुनाव हुआ। तो हमें लगता है कि कई चेहरों से और कई चेहरों से बात करते करते कोई एक चेहरा आना कोई गलत बात तो है नहीं लोकतंत्र में। इसलिए ये चेहरों का कोई संकट नहीं है। ये भारतीय जनता पार्टी का घमंड है, सत्ता का अहंकार है कि वो विपक्ष के पार्टियों को, अ, तरह-तरह की ऐसी बात करके डराने, डिमोरलाइज करने की कोशिश करते हैं। लेकिन मुझे नहीं लगता है कि इससे लोग डरेंगे।
bhakpa male की भूमिका किस तरीके की होगी? जिन मुद्दों को आधार बना करके मौजूदा दौर में बीजेपी यानी कि नरेंद्र मोदी सरकार को आप लोग घेर रहे हैं, चाहे वो महंगाई हो, बेरोजगारी हो, सरकारी संपत्तियों का निजीकरण हो, क्या ये सारे मुद्दे कॉमन मिनिमम प्रोग्राम के तहत आप लोग पेश करेंगे सामने? पब्लिक क्यों आखिर आपके पास कोई ठोस तरीके से बोला नहीं जा रहा है कि हम जब आएंगे तो करेंगे क्या? तो क्या इन सब चीज़ों पे भी बातचीत चल रही है या फिर सिर्फ चेहरों की ही लड़ाई रही?
नहीं, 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 बिल्कुल नहीं। हमें तो लगता है कि बिहार में जैसे आपने देखा होगा कि हमने कहा कि लोग कह रहे थे कि सरकार में चले जाइए, हमने कहा कि हमारे लिए सरकार में जाना इम्पोर्टेंट उतना नहीं है, हमारे लिए इम्पोर्टेंट है कि सरकार जनता से एक कमिटमेंट करे, तो एक कॉमन मिनिमम प्रोग्राम बने और जो कॉमन मिनिमम प्रोग्राम बनता है उसको अमल में लाने की गारंटी के लिए एक कोऑर्डिनेशन कमेटी बने, ताकि सरकार और तमाम सरकार को समर्थन देने वाली पार्टियां और भी पूरे समाज की तमाम शक्तियां हम मिलकर चलाएं। तो हमने इसको इसी रूप में परिभाषित किया कि एक तो सत्ता है, ठीक है, सरकार है, उसकी जिम्मेदारी है उसको संचालित करने की, लेकिन एक जो व्यापक समाज है, सिविल सोसाइटी, उसके कंसर्न्स हैं डेमोक्रेसी को लेकर। आज इस देश में हो क्या रहा है, सिविल सोसाइटी के लोग जस्टिस की बात कर रहे हैं। Father Stan Swamy civil society के थे, किसी दल के नहीं थे, उनको जेल में डाल दिया गया, जेल में गुजर गए। तो आज सिविल सोसाइटी को पूरे देश के सामने विलेन कह करके जेल में डाला जा रहा है। सिविल सोसाइटी के जो चिंताएं हैं, हम उन चिंताओं के साथ हैं। जो जनांदोलन है, किसान आंदोलन कर रहे थे, उसको कुचलने की कोशिश हुई। नौजवान अग्निपथ के सवाल पर बाहर आए थे, उनके ऊपर पूरे मुकदमे लाद दिए गए। तो देश में किसानों का, मजदूरों का, महिलाओं का, महिलाओं का इतना बड़ा आंदोलन हुआ, तब जाके बलात्कार का जो कानून था वो कानून में कुछ संशोधन हुए, एक उम्मीद जगी कि शायद अब हर बलात्कार पीड़िता को न्याय मिलेगा, शायद बलात्कारियों को सजा मिलेगी। लेकिन तब बिल्किस बानो के बलात्कारियों को, उनके परिवार के हत्यारों को जेल से बाहर करके उनको हीरो बना दिया जाता है। तो ये जो पूरे सारे आंदोलन है, जन आंदोलन के मुद्दे हैं, तो हमें लगता है कि जन आंदोलन के मुद्दे और सिविल सोसाइटी के कंसर्न्स, ये और जो पॉलिटिकल अपोजिशन है, इसके बीच में एक सार्थक संवाद चाहिए। जो मुद्दे सड़क पर है वो मुद्दे अपोजिशन के एजेंडे में भी आने चाहिए। हम इस कोशिश में लगे हैं कि एक, एक सार्थक एजेंडा बने और एक संवाद जो है वो और मजबूती के साथ चले, और हम इसमें ब्रिज का काम करेंगे।
शुक्रिया सर बातचीत करने के लिए। दीपंकर भट्टाचार्य को आप सुन रहे थे, जो ये बोल रहे हैं कि ना केवल सत्ता पक्ष को हराने के लिए बल्कि जो सिविल सोसाइटी के जो मुद्दे हैं उसको कैसे लेकर के चला जाए, इसमें bhakpa male की भूमिका होगी। शुक्रिया।
विवेकानंद विद्या मंदिर स्कूल एक CBSE affiliated English medium coed school है। हम शिक्षा के साथ संस्कार देते हैं।
The Followup.in. Like, share, and subscribe. www.thefollowup.in.